सुप्रभात बच्चों, मैं Seema Singh, आपकी हिंदी टीचर। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे पाठ दो, Badhtay kadam, हिंदी वर्णवा, वर्णमाला। ये हिंदी वर्णमाला आप पहले भी सेकेंड स्टैंडर्ड में सीख लिए हो, ओके? इसलिए मैं आपको ये आपको होमवर्क में लिखने के लिए दी थी, ओके? पेज नंबर फाइव, अभ्यास दो, यह वह। यहाँ आप देख रहे हैं दो पिक्चर बना है, दो चित्र बना है। एक चित्र पतंग है, दूसरे में भी पतंग है, लेकिन ये पतंग हमारे सामने में है और ये पतंग हमारे दूर में है, ओके? इसलिए हम यह और वह का यूज इस्तेमाल, यह जो हमारे पास होता है, सामने में होता है, उसमें हम यह का इस्तेमाल करते हैं, और जो हमसे दूर होता है उसको दिखाने के लिए हम वह का इस्तेमाल करते हैं। जैसे देखिए, ये पतंग हमारे सामने है, इसलिए हम बोलेंगे यह पतंग है। और ये पतंग देख रहे हो आप, दूर में उड़ रहा है और यहाँ से कोई अपने उंगली से बता रहा है कि वह पतंग है, यानी कि ये दूर में है, इसलिए इसमें हम वह का इस्तेमाल किए, इसलिए इसे बोलेंगे वह पतंग है। इसी तरह से देखिए, ये किताब, ये पुस्तक हमारे पास है, इसलिए हम यहाँ बोलेंगे यह पुस्तक है, और ये थोड़े दूर में है ये पुस्तक, इसलिए इसको बोलेंगे वह पुस्तक है। फिर यहाँ देखिए, ये घोड़ा हमारे पास में है, हमारे सामने में खड़ा है, इसलिए इसको बोलेंगे यह घोड़ा है। और ये घोड़ा, ये घोड़ा दूर में खड़ा है और ये आदमी बता रहा है, इसलिए यहाँ पे बोलेंगे वह घोड़ा है। सेकेंड, अभ्यास तीन, यहाँ पर हम इस्तेमाल करेंगे यह है, ये है, ओके? तो अब देखिए यहाँ पर यह लड़का है, ये लड़का एक वचन में है और हमारे सामने में है, ठीक है, इसलिए हम इसमें इस्तेमाल किए यह लड़का है। यहाँ आप देख रहे हो ये दो लड़का है, लेकिन ये भी हमारे सामने में है, लेकिन ये दो है, इसलिए हम इसमें इस्तेमाल करेंगे ये लड़के हैं, ओके।
एक का मतलब एक वचन और दो दो या दो से अधिक हो तो हम बोलते हैं बहुवचन। तो ये एक वचन में है, इसलिए यहाँ पर हम यह का इस्तेमाल किए और यहाँ पे दो है या दो से अधिक भी होगा तो हम वहाँ पर ए इस्तेमाल करेंगे, ठीक है? तो देखिए, यह लड़का है, एक है हमारे पास है, इसलिए यहाँ यह का इस्तेमाल किए। ये भी, ये दो है हमारे पास में है, हमारे नज़दीक है, दूर नहीं है, लेकिन दो है, इसलिए यहाँ पर हम इस्तेमाल किए ये लड़के हैं। यह हाथी है, यह हाथी हमारे सामने में है लेकिन एक है, इसलिए यह हाथी है। यहाँ पे देख रहे हो आप, एक दो तीन हाथी है और ये भी हमारे सामने में है लेकिन ये बहुवचन में है, यानी कि एक से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ इस्तेमाल करेंगे ये हाथी है। फिर यह लड़की है, ये लड़की हमारे सामने में है लेकिन अकेली है, इसलिए यह लड़की है। ये यहाँ पे तीन लड़कियाँ हैं या तीन चार कुछ भी हो सकता है, तो हमारे सामने में हो लेकिन ज़्यादा हो, यानी बहुवचन में हो, तो हम वहाँ पे यूज़ करेंगे ये लड़कियाँ हैं। इसी तरह से आप देखो ये माला है, तो यह माला है, ये हमारे सामने में है और एक है, इसलिए यह माला है। ये माला भी हमारे सामने में है लेकिन एक से ज़्यादा है, बहुवचन में है, इसलिए हम इस्तेमाल किए ये मालाएं हैं। पेज नंबर सिक्स, यह पुस्तक है, एक है इसलिए यह पुस्तक है, एक से ज़्यादा है इसलिए ये पुस्तकें हैं, यानी एक वचन और ये बहुवचन। ये हमारे सामने में है लेकिन एक वचन में है, एक है। ये भी हमारे सामने में है लेकिन एक से ज़्यादा है, इसलिए यहाँ पे बोलेंगे ये पुस्तकें हैं। अब आप इसमें एक चीज़ देखो, यहाँ पे यह पुस्तक है, इसमें ऊपर में है, में ऊपर में बुंदा नहीं लगाया है, लेकिन यहाँ आप देखोगे कि है के ऊपर में एक बुंदा लगा है, बिंदी लगा है, यानी कि जब एक से ज़्यादा होता है तो हम वहाँ पे है लगाते हैं। ओके, तो ये दोनों में अंतर है। अभ्यास चार, वह वह है वे है, वह है यानी वह है, ये हमसे दूर है लेकिन एक है, इसलिए हम यहाँ पे एक वचन में है, इसलिए हम यहाँ पे वह का इस्तेमाल करेंगे, तो बोलेंगे वह चूहा है। फिर ये हमसे दूर है लेकिन दूर तो है और साथ में बहुत सारा भी है, ज़्यादा है, यानी बहुवचन में है, इसलिए इसको बोलेंगे वे चूहे हैं।
वह माली है, ये भी माली दूर में है लेकिन एक है, इसलिए बोलेंगे वह माली है। यहाँ पे वे माली हैं, दूर में है लेकिन एक से ज़्यादा है, इसलिए बोले वे माली हैं। वह तितली है, वे तितलियाँ हैं। वह तितली है और वे तितलियाँ हैं। वह तितली मतलब दूर में है लेकिन एक ही है, एक वचन में है, इसलिए वह तितली है। ये दूर में है लेकिन एक से ज़्यादा है। तितलियाँ मतलब बहुवचन में है, इसलिए बोलेंगे वे तितलियाँ हैं। इसी तरह से देखिए, यह कुर्सी है, एक है दूर में है इसलिए यह वह कुर्सी है, और यहाँ पे दूर में है और दो कुर्सी है, इसलिए बोलेंगे वे कुर्सियाँ हैं। वह बकरी है, एक है लेकिन दूर है, तो हम इसको वह बोलेंगे। यहाँ पे ये दूर है लेकिन एक से ज़्यादा है, बहुवचन में है, इसलिए बोलेंगे वे बकरियाँ हैं। अभ्यास पाँच, यह इस, वह उस, ये इन, वे उन। अब हम इसको इस्तेमाल करके, यूज़ करके वाक्य बनाएँगे। ये देखिए एक चित्र है, इसमें एक लड़का है और वो पुस्तक लिया है, किताब लिया है। तो यहाँ पर है यह अरविंद है, यानी कि यह हमारे सामने में है, इसके पास किताब है, हमारे सामने में है और इसके पास किताब है। पेज नंबर सेवन, ये तितलियाँ हैं, इनके पंख रंग बिरंगे हैं। ये तितलियाँ हैं, यानी कि ये हमारे सामने में ही है, हमसे दूर नहीं है, लेकिन एक से ज़्यादा है, बहुवचन में है, इसलिए बोलेंगे ये तितलियाँ हैं। इनके पंख रंग बिरंगे हैं, रंग बिरंगे मतलब बहुत रंगों के हैं पंख इनके। वह कौवा है, उसका रंग काला है। वह यानी ये देखो, ये आदमी दूर से बता रहा है कि वहाँ पर एक कौवा है, वहाँ एक कौवा है, इसलिए इसको बोलेंगे वह कौवा है, उसका रंग कैसा है, काला है। वे दो पेड़ हैं, उन पर बगुले बैठे हैं। देखिए ये यहाँ से है, दूर में खड़ा है और बता रहा है, लेकिन यहाँ पर एक से ज़्यादा बगुला है, इसलिए वो बोल रहा है वो वे दो पेड़ हैं, उन पर बगुले बैठे हैं, और यहाँ पे दो पेड़ हैं और दोनों पर बगुले बैठे हैं। एक होता तो बगुला और दो है तो बगुले बैठे हैं। ओके, अभ्यास छः, मैं, हम, तुम, आप। इसमें मैं, हम, तुम, आप को इस्तेमाल करके वाक्य बनाएंगे। दे, देखिए यहाँ पे एक लड़का खड़ा है जिसका नाम तुषार है, ओके। और ये क्या है, दूर में विद्यालय है, ठीक है। और ये क्या बोलता है इसके बारे में देखना है। मैं तुषार हूँ, मैं विद्यार्थी हूँ, मैं स्कूल जाता हूँ। मैं मैं अपने लिए इस्तेमाल होता है, यानी ये लड़का खुद के लिए, अपने आप के लिए बोल रहा है कि मैं तुषार हूँ। ये बोल रहा है कि मेरा नाम तुषार है, मैं विद्यार्थी हूँ, और ये खुद के लिए बता रहा है कि मैं विद्यार्थी हूँ। मैं स्कूल जाता हूँ, और ये खुद से बोल रहा है कि मैं स्कूल जाता हूँ। यानी कोई भी अपने लिए बोलता है तो उसमें हम मैं इस्तेमाल करते हैं, ओके। सेकंड है, मैं दीपाली हूँ, मैं विद्यार्थिनी हूँ, मैं स्कूल जाती हूँ। ये भी अपने लिए बोल रही है, लेकिन ये पुल्लिंग था और ये स्त्रीलिंग है, ये लड़की है, इसलिए बोल रही है मैं दीपाली हूँ। ये अपने बारे में बता रही है, मैं दीपाली हूँ, मैं विद्यार्थिनी हूँ। ये लड़का था इसलिए विद्यार्थी था और ये लड़की है इसलिए यहाँ पर विद्यार्थिनी यूज हुआ, ठीक है। मैं स्कूल जाती हूँ, ये भी वही बात बोल रही है कि मैं स्कूल जाती हूँ। फिर हम लड़के हैं, हम पढ़ते हैं, ये सारे बच्चे पढ़ रहे हैं और ये अपने बारे में बोल रहे हैं कि हम लड़के हैं और हम सब क्या कर रहे हैं, पढ़ रहे हैं, एक साथ पढ़ रहे हैं, इसलिए यहाँ पे हम का इस्तेमाल हुआ।